दोस्तों नमस्कार, मैं Sanjeev Bhargava, Workshop Calculation और Eng.Drawing का निदेशक, आप सभी का ITI SKILL INDIA के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर जब आप ड्राइंग बनाने जाते हैं तो ड्राइंग को बनाने से पहले क्या-क्या सावधानियां आपको रखनी चाहिए जिससे कि आपको बहुत अच्छी ड्राइंग बनने बने, उसके लिए ये वीडियो है। इसके अंदर मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा कि किस तरह से त्रुटि रहित ड्राइंग बनाने के मुख्य बिंदु आप ध्यान में रख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Main point for construction of accurate drawing. तो यहाँ पर त्रुटि रहित ड्राइंग बनाने के लिए निम्न आवश्यक प्रमुख बिंदुओं को ध्यान में रखना चाहिए। ये उन सभी बच्चों को, बच्चों के लिए है जो कि इंजीनियरिंग ट्रेड से आईटीआई कर रहे हैं, जिसके अंदर उनको ड्राइंग एक सब्जेक्ट पढ़ना पड़ता है और उसको पास करने के लिए ड्राइंग के अंदर हमेशा नंबर लेने पड़ते हैं, नंबर मिलते नहीं हैं और नंबर कटते ज़्यादा हैं। उसके अंदर आपको ड्राइंग को बहुत साफ़ सुथरा और अच्छा बनाने की ज़रूरत होती है। और अगर शुरू से आप पहली ड्राइंग शीट को बनाते समय से इन चीज़ों को ध्यान रखोगे तो आपकी ड्राइंग के अंदर गलतियाँ कम से कम होंगी और आपको एग्जाम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा नंबर प्राप्त होंगे। तो यहाँ पर पहला पॉइंट है, ड्राइंग का कार्य प्रारंभ करने से पूर्व सभी उपकरणों जैसे ड्राइंग बोर्ड, मेज, सेट स्क्वायर, रबड़ को रुमाल से अच्छी तरह साफ कर लेना चाहिए। क्योंकि जनरली ये देखा गया है कि जब भी क्लास शुरू होती है तो अगर सुबह की शिफ्ट है तो सुबह की शिफ्ट के अंदर अगर बच्चे आते हैं तो वहाँ पर आपको टेबल गंदी मिलती हैं या वहाँ पे कूड़ा कचरा हो सकता है, यहाँ पर आंधी तूफान की वजह से भी वो टेबल आपकी गंदी हो सकती है। और उसके ऊपर कचरा होने की वजह से जैसे ही आप उसके ऊपर सफ़ेद साफ़ सुथरी ड्राइंग शीट रखेंगे तो वो आपकी सारी ड्राइंग शीट वहाँ गंदी हो जाएगी। साथ में जो भी आपके औजार और उपकरण है वहाँ पे भी उसको उनको भी रखने पर वहाँ पर वो भी गंदे होंगे और जब वो शीट के ऊपर काम करने के लिए अपन उपयोग में लेंगे तो वो सारी गंदगी जो है शीट पर लग जाएगी। और चूँकि ड्राइंग शीट हमारी एकदम वाइट होती है और वाइट पे गंदगी एकदम साफ दिखाई देती है, इसलिए हमको इन चीज़ों को अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। पेंसिल को छीलते समय पेंसिल की छीलन टेबल पर या शीट पर कभी भी नहीं गिरनी चाहिए। आमतौर पर यह देखा गया है कि जब भी बच्चा ड्राइंग शीट पर काम कर रहा होता है और उसको पेंसिल को पैना करना होता है तो वो ये ध्यान नहीं रखता और पेंसिल को पैना करते समय वो शार्पनर और पेंसिल को शीट के ऊपर ही छीलता है। उससे क्या होता है कि जो पेंसिल की छीलन होती है वो शीट पे गिरती है, साथ में जो पेंसिल का सिक्का जिसको जो ग्रेफाइट ब्लैक कलर का होता है उसके भी कुछ कण जो है उस शीट पे गिर जाते हैं। और जैसे ही हम सेट स्क्वायर या रोलर ड्रॉ को शीट के ऊपर चलाते हैं तो उन दोनों शीट और रोलर ड्रॉ या सेट स्क्वायर के बीच के अंदर वो काले जो कण आ जाते हैं और जब हम रेगमाल, जब हम सेट स्क्वायर को चलाते हैं शीट पे तो वो सारी शीट को गंदा कर देता है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप जब भी पेंसिल को छीलें तो छीलते समय आपकी छीलन जो है वो टेबल के नीचे गिरनी चाहिए और आप जो है शीट के साइड में राइट या लेफ्ट में जा कर के उस पेंसिल को छीलने का प्रयास करना उसको चाहिए। तीसरा पॉइंट है mini drafter, set square, T square या रोलर ड्रॉ। आजकल के, आज के समय में सेट स्क्वायर के स्थान पर आपको रोलर ड्रॉ एक बहुत बढ़िया चीज़ है, उसको काम में लेना चाहिए। आदि सभी सभी ड्राइंग बोर्ड पर सरकने वाले उपकरणों को अच्छी तरह डस्टर से साफ कर लेना चाहिए, जिससे बोर्ड व शीट पर सर, सरकाते समय ड्राइंग शीट को गंदा ना करे। तो यहाँ पर आपके जो भी ये चार इंस्ट्रूमेंट बताए हैं, इनको आपको काम में लेने से पहले अच्छी तरह से साफ़ कर लेना चाहिए और जिस डस्टर से या जिस कपड़े से आप इसको साफ़ कर रहे हैं वो भी आपका बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। अगला पॉइंट है, गर्मियों में ड्राइंग शीट पर कार्य करते समय पसीने से अपनी शीट को बचाना चाहिए। इसके लिए हाथ के नीचे रुमाल को लगा लेना चाहिए, क्योंकि जनरली ये देखा गया है कि गर्मियों के दिनों में जब मार्च, अप्रैल, मई, जून में जब आप काम करते हैं, जुलाई में एग्ज़ाम होते हैं आपके, तो उस कंडीशन में पसीने बहुत आते हैं और पसीने आने की वजह से वो आपकी सारी शीट को गंदा कर देते हैं या गीला कर देते हैं या ख़राब कर देते हैं। तो वहाँ पे अगर आप रुमाल अपने हाथ के नीचे रख लगा लेंगे तो आपका जो पसीना है वो रुमाल पे लग जाएगा और आपकी शीट वहाँ पर बच जाएगी। अगला पॉइंट है, पेंसिल को शार्पनर पेंसिल को शार्पनर से छीलने के पश्चात रेगमाल यानी कि सैंड पेपर पर पैना करते समय पेंसिल के कणों को ड्राइंग शीट से दूर गिराना चाहिए। जनरली मैं जब बच्चों को पढ़ाता हूँ ड्राइंग, तो ड्राइंग का सामान मंगाता हूँ तो उनसे कहता हूँ कि वो एक पेंसिल को पैना करने के लिए एक रेगमाल लेके आएँ जो कि लकड़ी को घिसने के काम में आता है। उस रेगमाल को लाने से क्या होता है कि जब भी आप शार्पनर से शार्पनर से आप उसको पेंसिल को छीलते हैं तो वो पूरी तरह से पैनी नहीं होती। उसको पैना करने के लिए हम रेगमाल पर उसको जब थोड़ा सा पेंसिल को घुमाते हुए रगड़ते हैं तो वहाँ पर उसके कुछ कण जो है वो शीट पर ना गिरें, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। इसीलिए हमें जो है शार्पनर से पेंसिल को या रेगमाल पर पेंसिल को पैना या छीलते समय हमेशा साइड में हमको ये काम करना चाहिए। अगला पॉइंट है, ड्राइंग पर कार्य करते समय सर्वप्रथम हल्की लाइन की सहायता से चित्र बनाना चाहिए। अंत में पूर्ण होने पर आवश्यक लाइन को ही गहरा करना चाहिए। यहाँ पर जनरली देखा गया है कि जब आईटीआई के अंदर जो बच्चा प्रवेश लेता है और वो स्कूल से पढ़ के आता है तो स्कूल के अंदर अधिकतर जो ड्राइंग होती है वो फ्री हैंड स्केच बनती है, जो कि छात्र एचबी की पेंसिल से ही बनाता है, क्योंकि स्कूल में अधिकतर एचबी की पेंसिल से चित्र बनाने के लिए कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पर डार्क कलर के चित्रों की आवश्यकता होती है और वहाँ पर टीचर के द्वारा भी यही समझाने का प्रयास किया जाता है कि आप अधिक से अधिक गहरी पेंसिल का उपयोग करके चित्र बनाएं, जिससे कि वहाँ पर आप जो कहना चाहते हैं चित्र में वो साफ दिखाई दे। लेकिन यहाँ जो टेक्निकल ड्राइंग होती है उसके अंदर हमें कभी भी लाइन को गहरा नहीं करना होता है। अगर फ्री हैंड स्केच बनाते हैं तो वहाँ पे भी हमको ज़्यादा गहरे करने की आवश्यकता नहीं होती है। और शुरुआत में जो पहली ड्राइंग शीट होती है उसके ऊपर आपको जो पहली, दूसरी, तीसरी लाइन की प्रैक्टिस कराई जाती है वो बहुत हल्की बारीक और हल्की लाइन के रूप में करवाई जाती है। इसलिए ड्राइंग पर कार्य करते समय सर्वप्रथम हल्की लाइन के ही सहायता से चित्र को बनाना चाहिए। यहाँ पर मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ कि ड्राइंग पर हल्की लाइन खींचना कठिन काम है गहरी लाइन की अपेक्षा। गहरी लाइन को खींचने के लिए केवल आपको पेंसिल को थोड़ा सा प्रेशर देते हैं तो वहाँ पर लाइन आपकी जो गहरी हो जाती है, लेकिन हल्की लाइन खींचने के लिए आपको पेंसिल को बिल्कुल हल्के हाथ से ही पकड़ना होता है। और यहाँ पर अधिकतर जो बच्चे एच बी की पेंसिल से काम करते हैं और एच बी की पेंसिल जो सिक्का होता है वो बहुत सॉफ्ट होता है और डार्क होता है, इसलिए गहरा करना तो लाइन को गहरा करना बहुत ही आसान होता है। लेकिन एच बी की पेंसिल से अगर आप बहुत हल्की लाइन खींचते हो, वो आपके अंदर हाथ के अंदर एक कला होती है जो कि बहुत प्रैक्टिस के बाद ही आ पाती है। सातवां पॉइंट है, जहाँ तक संभव हो नर्म पेंसिल यानी कि एच बी बी से सेवन बी तक का प्रयोग ड्राइंग पर कम से कम करना चाहिए। तो यहाँ पर नर्म पेंसिल का मतलब है कि ये नर्म जो पेंसिल होती है वो बहुत सॉफ्ट होती है और थोड़ा सा भी प्रेशर पड़ते ही वो टूटती हैं बार बार, और उनको जब बार बार टूटेंगे तो वो आपकी शीट को भी गंदा करेंगे और साथ में आप छीलोगे तो वो भी एक परेशानी का सबब बन सकता है। उस कंडीशन में आप कोशिश करें कि नरम पेंसिल का उपयोग कम से कम करें। जब आप दो चार छः महीने का प्रैक्टिस आपको ड्राइंग बनाने का हो जाए, इंजीनियरिंग ड्राइंग बनाने का, उसके बाद अगर आप एच बी की पेंसिल का यूज़ करेंगे तो आप फिर भी कुछ ड्राइंग अच्छी बना पाएंगे। इसीलिए अधिकतर मैं जब पढ़ाता हूँ तो मैं जब सामान मंगाता हूँ तो उसके अंदर एच बी की पेंसिल को हमेशा मना करता हूँ। इसके स्थान पर एच या टू एच की पेंसिल को छात्रों से मंगाने का प्रयास करता हूँ, क्योंकि वो थोड़ी सी हार्ड होती हैं और वो काला नहीं करती, उनकी जो लाइन होती है वो बहुत हल्की खिंचती हैं। इसलिए शुरुआत में हल्की लाइन खींचना बहुत मुश्किल काम है डार्क लाइन खींचने से। अगला पॉइंट है, ड्राइंग पर कार्य करते समय दोनों हाथ बिल्कुल साफ होने चाहिए। कई बार ये देखा गया है कि जिन बच्चों का ड्राइंग का पीरियड लंच के बाद आता है और वो पहले जो पहली जो यूनिट मीटिंग होती है, जैसे दस से बारह या साढ़े सात से बारह जो टाइम होता है, पहली जो शिफ्ट होती है उसके अंदर बच्चा प्रयोगशाला यानी कि वर्कशॉप में जाकर के काम करता है मशीनों पे, और वहाँ पर उसके जो हाथ गंदे हो जाते हैं। और कई बार ये देखा गया है कि वो उन्हीं गंदे हाथों से ड्राइंग को बनाना शुरू कर देता है और वो उसकी जो हाथ के ऊपर लगी गंदगी है वो सारी शीट के ऊपर आ जाती है, जिससे कि उसकी शीट सारी गंदी हो जाती है। इसलिए ये कहा जाता है कि ड्राइंग बनाने से पहले आपके दोनों हाथ बिल्कुल साफ होने चाहिए। यदि आपने वर्कशॉप में काम किया है तो कोशिश करें कि आप साबुन से उसको हाथों को साफ कर लें, और अगर साबुन नहीं हो तो कम से कम उनको मिट्टी से, गीली मिट्टी से रगड़ के बिल्कुल साफ कर लें, उसके बाद ही आप ड्राइंग पे काम करना शुरू करें।
अगला पॉइंट है, रबड़ का अधिक उपयोग में लेने पर वह काला हो जाता है, अतः काले रबड़ से ड्राइंग शीट पर और कुछ मिटाना नहीं चाहिए। पहले रबड़ को पानी से या साबुन से साफ कर लेना चाहिए, उसके बाद ही काम में लेना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो रबड़ होते हैं वो भी कई क्वालिटी के आते हैं। उसके अंदर एक नॉन डस्ट रबड़ आता है जो वही हमको ड्राइंग शीट के सामान के साथ लेके आना चाहिए। उसके अंदर ये खासियत होता है कि होता है कि वो रबड़ थोड़ा सॉफ्ट होता है और उस वो गंदा भी कम होता है। और जो नॉर्मल या हल्के रबड़ होते हैं वो जल्दी से काला हो जाते हैं और खुद के रबड़ के काला होने से सारी गंदगी जो है मिटाते समय ड्राइंग शीट के ऊपर लग जाती है, जिससे कि आपकी सारी शीट गंदी हो सकती है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि रबड़ आप अच्छा लेके आएँ, क्योंकि ये आपको पूरी साल या दो साल की जो ड्राइंग होती है उसमें काम में आता है। और रबड़ को जब आप बिल्कुल साफ़ रखेंगे तो आपको जब आप शीट पे कोई चीज़ को मिटाएंगे तो आपकी शीट एकदम साफ़ रहेगी और गंदगी जो है आपके ऊपर जो रबड़ की गंदगी होती है वो आपकी शीट पर नहीं आती है। इसके लिए रबड़ को साफ़ करने के लिए पानी और साबुन का उपयोग करना चाहिए। जब आपका रबड़ बिल्कुल साफ़ हो जाए तभी उसको जो है ड्राइंग शीट पे काम में लेना चाहिए। अगला पॉइंट है, कार्य को शीघ्र करने के स्थान पर शुद्धता से करना चाहिए। यहाँ पे जो एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ड्राइंग का काम होता है उसको बड़ी तसल्ली से, बड़े आराम से, बहुत तस बिल्कुल टाइम, पूरा टाइम लेने के बाद ही करना चाहिए, क्योंकि जल्दबाजी में करेंगे तो आपकी अगर राइटिंग थोड़ी सी भी ख़राब होगी तो वो वहाँ पे साफ दिखाई देगी। क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर जो ड्राइंग सब्जेक्ट होता है उसके अंदर जब भी आप ड्राइंग बनाएंगे तो वहाँ पे हर लाइन का महत्व होता है और हर लिखावट का जो अक्षर अक्षर या शब्द होते हैं हिंदी के या इंग्लिश के, उनका विशेष महत्व होता है, उसके भी नंबर मिलते हैं और कटते हैं। इसलिए आपको कोशिश करना चाहिए कि आपको जो है अपनी ड्राइंग बनाते समय पूरा टाइम लेना चाहिए, तसल्ली से बनाना चाहिए। और एक बात और कहना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पे जो पेपर होता है ड्राइंग का वो तीन घंटे का होता है, इसलिए वहाँ पे आपके पास काफ़ी टाइम होता है आराम से काम करने के लिए, तो वही प्रैक्टिस आपको करनी चाहिए। अगला पॉइंट है, सेट स्क्वायर के स्थान पर रोलर ड्रॉ। सेट स्क्वायर के स्थान पर रोलर ड्रॉ से ड्राइंग शीट पर सीधी, खड़ी व पड़ी रेखाएं व समानांतर रेखाएं खींचनी चाहिए। इससे अच्छी व कम समय में काम होता है। यहाँ पर एक रोलर ड्रॉ आज के टाइम में चल रहा है, क्योंकि हमारे ITI के अंदर मिनी ड्राफ्टर का उपयोग नहीं हो पाता, क्योंकि हर जगह बोर्ड उपलब्ध नहीं होता और जहाँ पे भी आप एग्जाम देने जाएंगे वहाँ पे आपको बिल्कुल बोर्ड नहीं मिलेगा। उस कंडीशन में केवल आप लाइन खींचने का काम स्केल से, सेट स्क्वायर से या रोलर ड्रॉ से कर सकते हैं। और रोलर ड्रॉ एक बहुत अच्छी चीज़ है जिसके अंदर कम प्रयास से और बहुत अच्छा काम किया जा सकता है, क्योंकि सेट स्क्वायर से जब काम करेंगे तो उसको सेट करने में काफ़ी टाइम लगता है और कई बार तो अगर बच्चा उसको सीखता नहीं है सेट करना तो वो लाइन, समानांतर लाइन खींच ही नहीं पाता है। और लेकिन रोलर ड्रॉ जो है वो बड़ा आसान होता है, सीखना भी आसान होता है और काम करना भी आसान होता है। रोलर ड्रॉ का जो बाज़ार से खरीद के लाएँ तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए कि रोलर ड्रॉ के अंदर कुछ दांते होते हैं, रोलर ड्रॉ के अंदर कुछ दांते होते हैं, उसके अंदर वो प्लास्टिक भर जाता है, जिसकी वजह से वो जो रोलर होता है वो स्लिप होने लग जाता है। इसलिए जब बाज़ार से ख़रीद के लाए तो वो रोलर एकदम साफ़ सुथरे वाले होने चाहिए। और दूसरी बात जो है ये है कि जब भी आप रोलर ड्रॉ को शीट के ऊपर रख के काम करें, काम में लें, तो उस समय आपके दोनों रोलर जो है शीट के ऊपर ही होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि एक रोलर शीट के ऊपर होता है और एक रोलर जो आपकी टेबल पर होता है, तो वहाँ पर वो स्लिप होने के बहुत अधिक चांस होते हैं, वहाँ पर आपकी लाइनें टेढ़ी हो सकती हैं। इसके बाद अगला पॉइंट है, गोल व चाप खींचने, गोले व चाप खींचने के लिए स्प्रिंग टाइप के प्रकार खरीद के लाने चाहिए तथा इसमें पेंसिल के स्थान पर सिक्का यानी कि लीड लगाना चाहिए, जिसे वृत्त व चाप सही बनते हैं। तो आज के जो समय में हमारे पास जो प्रकार आते हैं, स्कूल के अंदर आपने जो प्रकार काम में लिए होते हैं उसके अंदर आपने पेंसिल लगा करके गोले या चाप बनाए होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो आपको विशेष प्रकार के चाप और गोले बनाने पड़ते हैं और अच्छे नंबर लेने के लिए ये सारी चीज़ें आपकी अच्छी बनी होनी चाहिए। इसलिए आप प्रकार वो लेके आएँ जो एक स्प्रिंग टाइप के हों, एक बड़ा एक छोटा हो, और उसके अंदर भी पेंसिल की जगह पेंसिल का जो सिक्का होता है वो लगाना चाहिए। कई बार जो है स्टूडेंट आजकल मैकेनिकल या क्लच पेंसिल आ गए, उसको भी काम में लेने का प्रयास करते हैं, लेकिन उसकी जो लीड होती है वो बहुत पतली होती है और वहाँ थोड़ी सी भी उसके अंदर थोड़ी सी भी उसके अंदर जोर देने पर वो बार बार टूटती है। इसलिए हमको पेंसिल ही काम में लेनी चाहिए और प्रकार में हमें केवल वो लीड या जिसको सिक्का कहते हैं वो ही लगाना चाहिए। जो अगला पॉइंट है, पेंसिल की नोक को हमेशा पैना करते रहना चाहिए। पेंसिल की नोक को हमेशा पैना करते रहना चाहिए, जिससे लाइन वर्क बहुत अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पर लाइन वर्क शब्द मैंने काम में लिया है। लाइन वर्क का मतलब ये होता है कि हमारी जो इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर लाइन वर्क होता है उसके अंदर कई प्रकार की लाइनों को काम में लिया जाता है। कुछ लाइनें पतली होती हैं, कुछ लाइनें मोटी होती हैं, कुछ लाइन डैश होती हैं, कुछ सेंटर लाइन होती हैं, कुछ एजिंग लाइन होती है। उनकी अलग अलग लाइन का अलग अलग महत्व होता है, अलग अलग उसकी मोटाई होती है, अलग अलग उसके डिज़ाइन होते हैं। इसलिए यहाँ पर हमको विशेष प्रकार की विशेष प्रकार का ध्यान रखते हुए पेंसिल को हमेशा पैना रखना चाहिए। पैना, पेंसिल की नोक को पैना रखने से आपकी बिल्कुल बारीक लाइन आएगी, क्योंकि केवल हमको जो स्केच वाली पेंसिल होती है वो हमको केवल फ्री हैंड स्केच से जो चित्र बनाते हैं, फ्री हैंड स्केच, उन्हीं में वहाँ पे हमको चीज़ल टाइप नोक वाली पेंसिल को काम में लेना पड़ता है। अधिकतर हमारे को पैनी नोक वाली पेंसिल ही काम में लेनी पड़ती है, इसलिए आपको हमारे हमेशा पेंसिल की नोक जो है पैनी ही रखनी चाहिए। अगला पॉइंट है, ड्राइंग में सभी डायमेंशन के स्थान पर ड्राइंग में सभी डायमेंशन के साथ मिलीमीटर यानी कि एम mm के स्थान पर टाइटल ब्लॉक के पास all dimension are in mm लिख देना चाहिए। तो ये एक बहुत कॉमन सी बात है कि जब भी आप ड्राइंग के अंदर चित्र बनाएंगे वहाँ पे बहुत सारी रेखाएं होती हैं और बहुत सारी डायमेंशन होती हैं कई चित्रों में, तो वहाँ पे हर जगह एम एम डायमेंशन के साथ एम एम लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। जब हम टाइटल ब्लॉक के बारे में मैंने पिछला जो वीडियो बनाया उसके अंदर समझाया है कि कहाँ पे टाइटल ब्लॉक बनता है, उस टाइटल ब्लॉक के ऊपर आपको एक लाइन लिख देना चाहिए कि all dimension are in mm, यानी कि यहाँ पर जो भी डायमेंशन है वो हमारी एम एम में वो हैं और वो हर जगह बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। और लास्ट पॉइंट है इस वीडियो का, ड्राइंग शीट पर पहली लाइन खड़ी या पड़ी या समानांतर खींचने के लिए हमेशा ड्राइंग शीट के किनारों के किनारों को आधार मानकर उनके समानांतर में सेट स्क्वायर या रोलर ड्रा से एक हल्की लाइन खींच लेनी चाहिए। ये देखा गया है कि वहाँ पे जब हम ड्राइंग बनाते हैं तो ड्राइंग के अंदर बॉर्डर बना होता है और बॉर्डर अगर टेढ़ा हो जाता है तो उसको आधार मान करके जो भी हम पहली दूसरी लाइन खींचते हैं वो सारी टेढ़ी हो जाती है और इन पहली दूसरी लाइन के ऊपर के ऊपर जब चित्र को पूरा करते हैं तो वो सारा चित्र हमारा टेढ़ा हो जाता है। इस चक्कर में हमको ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि हमारी जो ड्राइंग के ऊपर पहली और दूसरी लाइन है वो हमेशा ड्राइंग शीट के किनारों के समानांतर में ही होनी चाहिए और हल्की होनी चाहिए, क्योंकि पहली पड़ी और पहली खड़ी लाइन खींचने आप खींच लेंगे हमेशा पहली शीट के ऊपर जब भी काम करेंगे और इन दोनों लाइन के ही समानांतर में आप अगली लाइन खींचेंगे तो वो एकदम सही बनेंगी। इसलिए हमारी हमेशा पहली लाइन जो होती है खड़ी या पड़ी वो एकदम शीट के किनारों के समानांतर ही होनी चाहिए। तो आज के लिए ये वीडियो इतना, क्योंकि ये बहुत सारे पॉइंट जो हो गए हैं, सोलह पॉइंट बहुत होते हैं। अगर इनको आप ध्यान में रखेंगे तो आपकी ड्राइंग एकदम सुपर बनेगी, अच्छी बनेगी, जिससे कि देखने पर वो आप जब अच्छी लगेगी तो सामने वाले को अगर छोटी मोटी गलती होती है तो वो टीचर उसको अवॉइड करके छोड़ देता है और नंबर आपको अधिक से अधिक देने का प्रयास करता है। और इसकी शुरुआत आपको पहली शीट से ही करनी चाहिए। जो पहली शीट बनाएं उससे पहले अगर ये वीडियो आप देख लेंगे तो आपको सारी चीज़ें फंडामेंटल क्लियर हो जाएगी। और जब मैं अगला वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर कि आप पहली लाइन किस तरह से खींचें, ड्राइंग के ऊपर, ड्राइंग शीट के ऊपर लाइन किस किस तरह से खींची जाती है, हल्की लाइन, मोटी लाइन और अलग अलग प्रकार की लाइन होती है, समानांतर लाइन होती है, उनका भी वीडियो बना करके मैं डालूंगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ड्राइंग बनाते समय हमें क्या क्या चीज़ों का सावधानी रखनी चाहिए। यदि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा, पढ़ाने का तरीका और समझाने का तरीका अच्छा लगा, तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के बीच में शेयर करें जो आपके साथ ही आईटीआई कर रहे हैं। और अगर आप आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे कि मेरे आने वाले सभी वीडियो आपको समय पे मिलते रहें।
यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक के ऑल पे क्लिक करें, जिससे कि मेरे आने वाले सभी वीडियो आपको समय पर समय समय पर मिलते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।